Cm Punk is fired from All Elite Wrestling. The Shield once again on top. Finn Balor is now officially Grand Slam champion. Hello दोस्तों, मेरा नाम है अभिनव, आप देख रहे हैं गाइस Powerslam tv। तो गाइस जो भी नया बंदा है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी इंटरेस्टिंग न्यूज़ के लिए, वीडियोस के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं गाइस cm punk के बारे में। cm punk को फायर कर दिया टोनी खान ने अपनी ऑल एलीट रेसलिंग कंपनी से। और गाइस जो ऑल एलीट रेसलिंग में डिसिप्लिन बनाने वाली जो कम्युनिटी है, जो भी बंदा काम करता है, जिससे जो सर्विसेज हैं या जो स्मूथ चलती रहे, मैचेस अच्छे से होए, जो भी काम करता है गाइस, और जो टैलेंट है, रेसलर्स है, उन्होंने भी ये बोला है कि यार cm punk बंदा सही नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा इनडिसिप्लिन क्रिएट करता है और ये इसका बिहेवियर बिल्कुल भी सही नहीं है, मतलब ये काम में बहुत ही ज़्यादा बाधाएं डालता है। और इवन टोनी खान ने भी गाइस इसके ऊपर ये बोला है कि पहली बार रेसलिंग शो को ऑपरेट करते मेरे को ये फील हुआ कि मेरी सिक्योरिटी खतरे में है, और इसी वजह से उन्होंने फायर कर दिया cm punk को उनके कॉन्ट्रैक्ट से, कंपनी से उनको बिल्कुल ही फ्री कर दिया गाइस, मतलब नाम और निशान ही मिटा दिया ऑल एलीट रेसलिंग से ने cm punk का। अब पता नहीं cm punk का क्या होने वाला, अगर Wwe में आ जाए तो यार मज़ा ही आ जाएगा, मतलब क्या तगड़ा पॉप मिलेगा यार उनको Wwe में, बेस्ट इन द वर्ल्ड। अगली न्यूज़ भी गाइस cm punk से रिलेटेड है और गाइस हाइप क्रिएट होनी स्टार्ट हो चुकी है cm punk की Wwe में रिटर्न करने के लिए। जितने मतलब रेसलिंग से रिलेटेड अकाउंट्स बने हुए ट्विटर पे, Instagram पे, यूट्यूब पे, उन सब ने ये डालना स्टार्ट कर दिया है cm punk returns in Wwe और आगे क्वेश्चन मार्क। मतलब बहुत ही बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है ये, cm punk अब क्या करेंगे अगर वो Wwe में आते हैं गाइस। Wwe की मतलब एक तो मतलब वैल्यू जो है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, मतलब यार कोई ऐसा सुपरस्टार भी नहीं है Wwe के अंदर जो बहुत ही ज़्यादा मतलब पॉप दिला दे Wwe को। एक रोमन रेंस है या ब्रॉक लेसनर है, ये दो ही सुपरस्टार रह गए। अब सेथ रॉलिंस का भी इतना कुछ नाम है नहीं। अगर cm punk इस टाइम पर Wwe के अंदर आ जाए तो गाइस Wwe को संभाल सकते हैं वो, और इवन रोमन रेंस को भी हरा सकते हैं। मतलब ये बहुत बड़ा मैच हो जाएगा, best in the world cm punk versus the tribal chief Roman Reigns. बाकी आपका इसके बारे में क्या कहना आप नीचे कमेंट करके मेरे को बता सकते हो। इसके बाद गाइस शील्ड के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आप रेसल ऑप्स का ट्वीट देख सकते हो। यहाँ पर इन्होंने लिखा है the Shield once again on top with gold. भाई यहाँ पर जो शील्ड के मेंबर्स थे रोमन रेंस, सेथ रॉलिंस और डीन एम्ब्रोज। अभी डीन एम्ब्रोज तो कंपनी में नहीं है, वो ऑल एलीट रेसलिंग में है जिसके बारे में अभी मैंने बात करी। वो भी गाइस चैंपियन है, aew international champion. Seth Rollins यहाँ पर वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन है और Roman Reigns guys undisputed champion है Wwe के सबसे बड़े वाले। तो यार शील्ड को यार सलाम है मतलब। अगली न्यूज़ है गाइस ट्रिश स्ट्रेटस के मैच के बारे में, जो कि उनका मैच हुआ था पे बैक के अंदर Becky Lynch versus Trish Stratus steel cage match. उसके बाद उन्होंने अपनी एक फोटो डाली है यार ट्विटर के ऊपर, और यहाँ पे गाइस आप देख सकते हो फोटो के अंदर उनके माथे पर मतलब कितनी ज़्यादा सूजन है, और हाथों पे भी देख सकते हो आप, उनकी एल्बो पर भी देख सकते हो, मतलब बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ा उनकी बॉडी को इस मैच में। मतलब जो बंदे कहते हैं ना यार कि Wwe फेक है, रियल है, उनको यार ये मैं कहना चाहूँगा कि मैचेस फिक्स होते हैं कि कौन जीतेगा, पर यार जो परफॉर्मेंस होती है ना रिंग के अंदर, ये जो मारते हैं एक दूसरे को, ये बिल्कुल ही रियल होता है। तो आप देख सकते हो कितना इफेक्ट पड़ा उनकी बॉडी के ऊपर। अब बात करते हैं गाइस रोमन रेंस के बारे में। और गाइस एक साल पहले आज के दिन रोमन रेंस ने पिन कर दिया था ड्रू मैकिंटायर को clash at the castle Cardiff में, जो उनका मैच हुआ था मेन इवेंट में अनडिस्प्यूटेड टाइटल के लिए Drew McIntyre versus Roman Reigns. और अगर गाइज आपने मैच देखा होगा गाइज, लास्ट मोमेंट तक इस मैच में हाइप बनी हुई थी कि रोमन रेंस इस मैच को हार सकते हैं। पहला ऐसा मैच था ये जिसमें हमको फील हो रहा था कि रोमन रेंस इस मैच में गाइज हार के जाएंगे। और गाइज यहाँ पर भी रिटर्न हो चुका था सोलो सिकोवा का इस मैच के अंदर, और रोमन रेंस ने पिन कर दिया था ड्रू मैकिंटायर को सोलो सिकोवा की मदद से। बाकी आपका इसमें क्या कहना है, एक साल में मतलब कितने ऐसे मैचेस मिले रोमन रेंस को, कमेंट करके जरूर बताना। अगली न्यूज़ की तरफ चलते हैं गाइज, ये सेमी ज़ेन और केविन ओवेंस से रिलेटेड है। और गाइज सिर्फ 150 डेज हुए थे उनको टैग टीम चैंपियंस बने हुए और उनसे टाइटल्स ले लिए गए हैं। क्या ये सही डिसीजन है या गलत? मेरे को तो यार ये सही डिसीजन लग रहा है। मतलब जजमेंट डे यार बहुत ही ज़्यादा टॉप लेवल पे भी चल रही है, मतलब हॉट टॉपिक बना हुआ है बिल्कुल। और जो केविन ओवेंस और सेमी ज़ेन वो मतलब शो पे आ रहे हैं, कोई नहीं आ रहा है। केविन ओवेंस कहीं पड़े हुए हैं बीमार और सेमी ज़ेन आए जा रहे हैं, पीटे जा रहे हैं, मतलब कोई सेंस इसका बन नहीं रहा था उनके पास टाइटल को रखने का। टाइटल चेंज हुआ तो यार कोई फ्रेश फील हमको मिलेगी, जैसे पहले Wwe महीने दो महीने में टाइटल चेंज कर देती थी, उससे हमको फ्रेश फील आती थी फाइट की। अब उन्होंने कुछ ऐसी तरीके अपनाने स्टार्ट कर दिया कि टाइटल जल्दी से जल्दी चेंज होए, ऑडियंस को कुछ नया देखने को मिले। मेरे हिसाब से तो ये सही करा है Wwe ने टाइटल को चेंज करके। आपका इसमें क्या कहना है यार, कमेंट कर देना इस बार भी, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आप यहाँ तक भी पहुंच चुके हो। अब बात करते हैं गाइस शिंसुके नाकामुरा के बारे में। और गाइस कल जो मैच हुआ था Shinsuke Nakamura versus Seth Rollins का वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए, उस मैच में guys Seth Rollins easily win कर जाते हैं शिंसुके नाकामुरा के सामने। और गाइस पे बैक ऑफ एयर जाने के बाद शिंसुके नाकामुरा ने अटैक कर दिया सेथ रॉलिंस के ऊपर। मतलब ये स्टोरी लाइन आगे भी चलने वाली है। अब आगे इनका मैच होएगा शिंसुके नाकामुरा का और सेथ रॉलिंस का, टाइटल के लिए ही होएगा, ऑब्वियस सी बात है। और टाइटल सेथ रॉलिंस के हाथ से गाइस जाएगा ही जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। मेरे को लग रहा है गाइस शिंसुके नाकामुरा को तगड़ा पुश मिलने वाला Wwe की तरफ से। मतलब यार अटैक उन्होंने बहुत ही खतरनाक करा था, सेथ रॉलिंस पड़ गए थे बिल्कुल ही। अब चलते गाइस अपनी फाइनल न्यूज़ की तरफ, ये हमारी लास्ट न्यूज़ होने वाली है। वीडियो अच्छी लग रही हो तो सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। गाइस ये न्यूज़ है Finn balor से रिलेटेड। और guys Finn Balor officially officially grand slam champion बन चुके हैं गाइस। उन्होंने जितने भी टाइटल्स है Wwe के अंदर वो एक एक बार मतलब जीत लिए हैं। जो भी बंदा सारे टाइटल्स को जीत लेता है एक बार, वो बन जाता है ग्रैंड स्लैम चैंपियन। बहुत ज़्यादा बंदों को ये पता नहीं होगा ग्रैंड स्लैम चैंपियन होता क्या है, तो ये वीडियो आपको बता देगी कि क्या होता है। मैंने बता दिया होगा आपको गाइज, ये होता है ग्रैंड स्लैम चैंपियन। और Roman Reigns guys two time grand slam champion है, समझ रहे हो, two time grand slam champion. तो यार वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में।